हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ही YouTube channel Ncert Platform पर। आज की इस वीडियो में हम आपसे बात करने जा रहे हैं आपका जो forest guard वाला पेपर हुआ है उसकी पेपर के सॉल्यूशन के बारे में। इसमें हम जीएस वाला जो पोर्शन है उसे कवर करेंगे। जीएस के जो साठ प्रश्न हैं वह सभी इस वीडियो में देखेंगे। तो शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। पहला प्रश्न है, हाल ही में पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने किस स्थान पर हरियाली महोत्सव का आयोजन किया? तो नई दिल्ली इसका सही उत्तर है। अगला है, सर्दियों के मौसम के दौरान उत्तर पूर्वी देशों पर कौन सी पवनें हावी रहती हैं? वे भूमि से समुद्र की ओर बहती हैं, इसलिए देश के अधिकांश भागों के लिए यह शुष्क मौसम माना जाता है। तो यह व्यापारिक पवनें इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, भारत की जलवायु को किस प्रकार की जलवायु कहा जाता है? तो मानसूनी जलवायु भारत की जलवायु को कहा जाता है। अगला प्रश्न है चौरासीवां, निम्नलिखित में से किस कारक के कारण भारतीय उपमहाद्वीप में मध्य एशिया की तुलना में अपेक्षाकृत हल्की सर्दियाँ होती हैं? तो हल्की सर्दियों का कारण मुख्य रूप से है हिमालय। भारत में मध्य एशिया के सापेक्ष हल्की सर्दियाँ होती हैं क्योंकि हिमालय बहुत कुछ इसका प्रभाव भारत पर रहता है। क्यों, कौन सा शहर इसमें पूछा गया है, किस स्थान में अति अति विषम प्रकार की जलवायु पाई जाती है? तो दिल्ली में अति विषम प्रकार की जलवायु पाई जाती है। निम्नलिखित में से कौन सा केंद्र शासित प्रदेशों के बीच नीति आयोग के प्रथम राज्य ऊर्जा और जलवायु सूचकांक एस ई सी आई में शीर्ष स्थान पर है? तो संघ शासित प्रदेशों में दमन दीव और दादरा नगर हवेली इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, एमएसएमई सतत जेडीडी प्रमाणन योजना के तहत मध्यम उद्यमों को उनके व्यवसायों में कितने प्रतिशत सब्सिडी मिलेगी? इसका सही उत्तर है पचास प्रतिशत। अगला प्रश्न है, विधायी मामलों में दोनों सदनों और लोकसभा और राज्यसभा को किस विधेयक को छोड़कर लगभग समान शक्तियां प्राप्त हैं? तो धन विधेयक इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने जून 2022 में किस संस्थान को अंतर्राष्ट्रीय संगठन के रूप में वर्गीकृत करने की मंजूरी दी? तो सीडीआरआई इसका सही उत्तर हो जाएगा। आपदा रोधी अवसर अवसंरचना के लिए गठबंधन। अगला है, सिंगापुर ओपन 2022 महिला एकल खिताब किसने जीता? तो पीवी सिंधु इसका सही उत्तर हो जाएगा। 2022 की विश्व जनसंख्या थीम क्या थी? आठ बिलियन की दुनिया, सभी के लिए लचीले भविष्य की ओर, अवसरों का दोहन और सभी के लिए अधिकार और विकल्प सुनिश्चित करना, यह इसकी थीम थी।
अगला प्रश्न है, ब्रोकेड कहाँ की प्रसिद्ध कलाकृति है? तो साड़ियों पर बनारस में की जाती है ब्रोकेड कला। निम्नलिखित में से किस संस्थान ने जुलाई 2022 में विकासशील देशों के जीवन यापन की लागत के संकट मतलब cost of living crisis in developing countries की रिपोर्ट जारी की थी? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा यूएनडीपी। किस नृत्य का मूल उत्तर प्रदेश है जो शास्त्रीय नृत्यों में माना जाता है? तो कथक इसका सही उत्तर हो जाएगा। महाकुंभ मेले की तिथि खगोलीय रूप से सूर्य, चंद्रमा और किस ग्रह की स्थिति के बाद निर्धारित की जाती है? तो यह बृहस्पति ग्रह की के अध्ययन के बाद, बृहस्पति ग्रह की स्थिति के साथ तय की जाती है। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2022 के अनुसार सबसे शक्तिशाली पासपोर्ट है जापान का। अगला है Gujarat agro radiation processing facility के से यूएसडीए एपीएचआईएस के अंतर्गत किसे निर्यात को मंजूरी मिली है? तो आम और अनार को मंजूरी मिली है। किस पश्चिम अफ्रीकी देश ने घातक मार्बर्ग वायरस के पहले प्रकोप की सूचना दी थी? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा घाना। निम्नलिखित में से कौन सा शहर 2022 में आयोजित वर्ल्ड अर्बन फोरम 11 का मेजबान था? तो कैटोविस इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला है, किस देश के साथ भारत ने जुलाई 2022 में कृषि पारिस्थितिक और प्राकृतिक संसाधनों के लिए सतत प्रबंधन पर एक संयुक्त घोषणा पर हस्ताक्षर किए? जर्मनी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला है, कौन सा ऑपरेशन के आधार पर कंप्यूटर का एक प्रकार नहीं है? तो रिमोट इसका सही उत्तर है। ड्रैगन फ्रूट पर राष्ट्रीय सम्मेलन की मेजबानी कहाँ की गई थी? तो दिल्ली इसका सही उत्तर हो जाएगा। कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय और इसके साथ दो सरकारी कार्यक्रमों P M F B Y और किसान क्रेडिट योजना के तहत तकनीकी सहायता पर हस्ताक्षर किए थे। किसने किए थे? यूएनडीपी इसका सही उत्तर हो जाएगा। 104 विंडोज़ 10 में ऑपरेटिंग सिस्टम में फाइल एक्सप्लोरर में फाइल और फोल्डर को खोजने के लिए F3 का प्रयोग किया जाता है। अगला है छठी, पाँचवीं छठी शताब्दी में तुर्की लोगों के सिंधु और के पूर्व के लोगों में इस्तेमाल की जाने वाली भाषा का नाम क्या था? तो इसका नाम था अल हिंद। विजयनगर की प्रचलित परंपराओं के अनुसार विजयनगर साम्राज्य के शासकों को क्या कहा जाता था? इन्हें नरपति कहा जाता था। कौन सा शिव मंदिर चोल शासकों के संरक्षण में नहीं बनाया गया? तो गोंडेश्वर मंदिर सिन्नार यह चोल शासकों के संरक्षण में नहीं बनाया गया। प्राचीन इतिहास में अंडा के ऊपर हर्मिका थी, एक बालकनी जैसी संरचना जो देवताओं के निवास का प्रतिनिधित्व करती थी। हर्मिका एक मस्तूल से निकलता था जिसे स्तूप कहा जाता था।
अगला है, छठी शताब्दी में जैन और बौद्ध ग्रंथों में कितने महाजनपदों का उल्लेख है? तो सोलह महाजनपदों का उल्लेख अंगुत्तर निकाय में बताया गया है। सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना गोपाल कृष्ण गोखले ने सन 1905 में की थी। गोपाल कृष्ण गोखले इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला है, अंग्रेजों के साथ किस समझौते के बाद गांधी द्वारा सविनय अवज्ञा आंदोलन 1931 को बंद कर दिया गया? तो गांधी इरविन समझौता 1931 में हुआ। इसके बाद सविनय अवज्ञा आंदोलन बंद कर दिया गया और गांधी जी द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने लंदन गए थे। एक आधुनिक संस्करण तत्वों की आवर्त सारणी का तथाकथित लंबा रूप लंबा रूप इस प्रकार से होता है तो इन्हें आवर्त कहा जाता है। क्या कहा जाता है? आवर्त कहा जाता है। इसका सही उत्तर हो जाएगा आवर्त। अगला है, ओम के नियम के अनुसार कौन सा समीकरण सत्य है? तो आर बराबर बी अपॉन आई इसका समीकरण सत्य है। ऑप्शन नंबर दूसरा सही है। कानपुर में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? तो कानपुर में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व नाना साहेब के द्वारा किया गया था। मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी है स्टेपीज। कौन सी है? कान की हड्डी स्टेपीज, इसका सही उत्तर हो जाएगा। कौन सी धातु सबसे अधिक तन्य है? तो तन्य धातु में सोना सबसे ऊपर आता है। अगला प्रश्न है, भारत का स्वर्णिम चतुर्भुज जो है भारत के चार बड़े शहरों को जोड़ता है, उसमें कौन सा शामिल नहीं है? तो हैदराबाद इसमें शामिल नहीं है क्योंकि दक्षिण भारत में चेन्नई को जोड़ता है। कौन सा लेंस का प्रकार का उपयोग छोटा प्रतिबिंब के लिए किया जाता है? तो अवतल लेंस का प्रयोग छोटा प्रतिबिंब बनाने के लिए किया जाता है। 2020 की रिपोर्ट के अनुसार भारत के किस राज्य में कॉपर अयस्क का सर्वाधिक भंडार है? तो राजस्थान इसका सही उत्तर है। राजस्थान की प्रसिद्ध खेतड़ी की जो तांबे की खानें हैं उसमें 50 परसेंट से अधिक भारत का कॉपर अयस्क पाया जाता है। कौन सा नाभिकीय शक्ति संयंत्र उत्तर प्रदेश में है? तो नरोरा इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, दुनिया का सबसे ऊँचा ज्वार किस देश में आता है? तो कनाडा में सबसे ऊँचा ज्वार आता है। ताना रिगर रिवर मंगावे ये एक बंदर की प्रजाति है, ये किस देश में पाई जाती है? तो ये केन्या में पाई जाती है। अगला है, विंध्य पर्वत उत्तर पश्चिम में अरावली पर्वत श्रृंखला और दक्षिण में किसके साथ घिरा हुआ है? तो यह सतपुड़ा के साथ घिरा है। पूर्वी तटीय मैदानों के दक्षिण भाग को क्या कहा जाता है? तो इसे पूर्वी जो भारत के नक्शे में इस तरीके से है तो इस साइड वालों को क्या कहा जाता है? कोरोमंडल, इसका सही उत्तर हो जाएगा। भारत का सबसे उत्तरी अक्षांश है तो सैंतीस डिग्री छः मिनट, यह सही उत्तर हो जाएगा। विभिन्न स्तरों पर रहने वाली विभिन्न प्रजातियों के ऊर्ध्वाधर वितरण को क्या कहा जाता है? तो स्तर विन्यास इसका सही उत्तर होगा। रुई के समान दिखते हैं और वे आमतौर पर 4000 से 7000 मीटर की ऊंचाई पर बनते हैं तो इन्हें पक्षाभ मेघ मेघ कहा जाता है। एक खाद्य श्रृंखला में विभिन्न बिंदुओं पर ऊर्जा के प्रवाह के अनुपात को किस रूप में जाना जाता है? तो पारिस्थितिक दक्षता के रूप में जाना जाता है। जलीय पारिस्थितिकी तंत्र में बायोमास का पिरामिड उल्टा होता है। कैसा होता है? उल्टा पिरामिड होता है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा पक्षी अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश में स्थित है? तो समसपुर पक्षी अभ्यारण्य रायबरेली में स्थित है। पृथ्वी की निम्नलिखित में से कौन, किस परत में वायुमंडल का ओजोन जो लेयर है वह अधिकतर केंद्रित है? तो समताप मंडल में ओजोन लेयर पाई जाती है। कौन सा हवाई अड्डा भारत का पहला हवाई अड्डा है जो पूरी तरीके से नवीकरणीय ऊर्जा द्वारा संचालित होगा? तो Delhi airport IGI, Indira Gandhi international airport Delhi में जो स्थित है उसका सही उत्तर होगा। कौन सा भारत में टाइगर रिजर्व नहीं है? तो इनमें से दाचीगाम जो जम्मू कश्मीर में है वहाँ पर टाइगर नहीं पाए जाते हैं। वन में वनस्पति की परत जो निम्न वितान के ठीक नीचे होती है, वनस्पति के निम्न वितान के ठीक नीचे होती है, श्रब लेयर कहा जाता है इसे। कौन सा लाल पांडा के लिए सिक्किम का राजकीय पशु है लाल पांडा और खांचेनजुंगा सिक्किम के राष्ट्रीय उद्यान में पाया जाता है। कौन सा भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है? तो हेमिस राष्ट्रीय उद्यान ये लद्दाख में स्थित है। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से भारत ने किस देश के साथ चीता के पुनर्परिचय के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो नामीबिया इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, आईएसएफआर के अनुसार निम्नलिखित में किस राज्य में वन क्षेत्र में अधिकतम वृद्धि देखी गई? तो आंध्र प्रदेश इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न, दक्षिण पश्चिमी पंजाब, हरियाणा, राजस्थान के अर्ध शुष्क क्षेत्रों में किस प्रकार के वन हैं? तो उष्णकटिबंधीय कंटक वन इसमें पाए जाते हैं। सागौन, साल, शीशम, हुर्रा, महुआ, आंवला, सेमल, कुसुम और चंदन आदि ये किस प्रकार के वन हैं? तो ये उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन हैं। इसी के साथ ही आपका ये जीएस का पोर्शन कंप्लीट हुआ। मिलते हैं अगली वीडियो में। कमेंट करके अवश्य बताएँ अगर कोई वीडियो में दिक्कत है तो ज़रूर बताएँ। तब तक के लिए धन्यवाद।